दोस्तों, इस वीडियो में हम जो है दो टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले बीपीएससी शिक्षक भर्ती को लेकर जो फॉर्म फिलअप में हो रही परेशानी को देखते हुए हम दो जो है डाउट्स को आपको क्लियर करेंगे। पहला डाउट्स है Application Fee के बारे में। आप लोगों का जो है काफ़ी ज़्यादा ये डाउट्स है कि हमारा Application Fee कैसे बढ़ जा रहा है। जैसे आप सबको पता है साढ़े सात सौ रुपये Application Fee जनरल के लिए, दो सौ रुपये है आपका S C S T female के लिए। तो फिर हमारा जो है ये बढ़ जा रहा है, फिर ये भी बढ़ जा रहा है। तो हम Application Fee को डिस्कस करेंगे। दूसरा हम डिस्कस करेंगे कि CTET पेपर टू के लिए जो लोग फॉर्म भर रहे हैं छः से आठ जो विद्यालय है उसके लिए, उसमें आपका जो है CTET में कितना प्रतिशत है तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर हम बात करें जो रूल्स हैं सेंट्रल लेवल पे, उसमें अगर आप साठ परसेंट लाते हैं, जनरल से आप हैं, तो आप जो है क्वालिफाई माने जाते हैं अकॉर्डिंग टू सेंट्रल लेवल। और पाँच परसेंट ओ बी सी और एस सी एस टी को छूट छूट मिलता है, O B C S C S T को। तो बयासी मार्क्स अगर कोई लाता है CTET में तो क्वालिफाई घोषित होता है। जो क्वालिफिकेशन होने का जो मतलब मिनिमम मार्क्स है वो आपका जो है साठ परसेंट जनरल के लिए और O B C S C S T के लिए यहाँ पे आपका पचपन परसेंट यानी बयासी मार्क्स, और साठ परसेंट यहाँ हो जाएगा नब्बे मार्क्स, यानी नब्बे मार्क्स कोई ओबीसी से ला देता है, सॉरी जनरल से ला देता है तो वो जो है क्वालिफाई माना जाता है। और बयासी मार्क्स जो है अगर कोई लाता है बयासी दशमलव समथिंग, जो बयासी दशमलव पाँच होता है, तो वो जो है ओबीसी और एस सी एस टी से होता है तो क्वालिफाई माना जाता है। ये सेंट्रल लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, मैं बिहार लेवल पर अभी आऊँगा। लेकिन वहीं जब बिहार में वैकेंसी निकाली गई है तो इसमें जो है ना बिहार के निवासी के लिए छूट मिल जाता है। तो इस मार्क्स में जो है थोड़ा सा आप कम भी लाते हैं तो आप जो है एलिजिबल रहते हैं फॉर्म भरने के लिए। तो किसको कितना छूट मिलता है इसके ऊपर हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले हम आपको Application Fee के बारे में डिस्कस करके बताते हैं कि Application Fee क्यों ज़्यादा लग रहा है। और काफ़ी लोगों का यही कमेंट्स आ रहे हैं, कमा-, तमाम लोग यही कमेंट कर रहे हैं कि मेरा Application Fee इतना ज़्यादा कैसे हो गया, इक्कीस सौ, बाईस सौ, पच्चीस सौ, तीन हज़ार, समझ रहे हैं ना। तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। देखिए Application Fee के बारे में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे जो है एक बायोमेट्रिक फ़ी दो सौ रुपये लगेगा अगर आप आधार कार्ड नहीं देंगे तो, ये एडिशनल चार्ज है। आधार कार्ड आप जरूर दे दीजिएगा, वरना दो सौ रुपये एडिशनल चार्ज आपको देना पड़ जाएगा। सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी यानी जनरल के लिए सात सौ पचास रुपये, ये सबको पता है। एस सी एस टी को दो सौ रुपये और सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग महिला के लिए दो सौ रुपये, यानी सभी जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको जो है यहाँ पे दो सौ रुपये Application Fee लगेंगे, भले वो जनरल से आए हो, ओबीसी आए हो या अदर स्टेट के हो। दिव्यांग अभ्यर्थी यहाँ पे चालीस परसेंट या उससे अधिक विकलांग है तो दो सौ रुपये आपको Application Fee यहाँ पे देना होगा। अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए सात सौ पचास रुपये यहाँ पे लागू होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना होगा कि यहाँ पे सात सौ पचास, दो सौ, दो सौ, दो सौ तो लिखा हुआ है, ये तो आप समझ पा रहे होंगे, ईजिली समझ पा रहे होंगे, लेकिन मेरा फी कैसे बढ़ जा रहा है, पंद्रह सौ रुपये कैसे लग जा रहे हैं, किसी किसी को, किसी किसी को इक्कीस सौ रुपये लग जा रहे हैं, इक्कीस सौ समथिंग, किसी किसी को जो है छः सौ रुपये लग जा रहे हैं, उनको लग रहा है कि हमको दो सौ ही लगना चाहिए था।
इनको लग रहा है कि हमको साढ़े सात सौ ही लगना चाहिए। तो देखिए इसका यहाँ पे ये है कि आप जितने लेवल की वैकेंसी के लिए फॉर्म भरेंगे उतना मल्टीप्लाई होते चला जाएगा। जैसे मान लीजिए आप जो है यहाँ पे आप फॉर्म भरते हुए नीचे आए और यहाँ पे आपने जो है छः से आठ के लिए भी चुनाव कर दिया और नौ से दस के लिए भी चुनाव कर दिया, साथ ही साथ आपने जो है यहाँ पे ग्यारह से बारह के लिए भी चुनाव कर दिया। अब मान लीजिए आप जनरल कैटेगरी से हैं सपोज, तो आपका यहाँ पे जो फी हो जाएगा सात सौ पचास गुणे तीन, जो भी यहाँ पे Result आएगा उतना रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देना होगा। अगर मान लीजिए कोई ऐसा बंदा है जो एस सी एस टी से आता है, किससे आता है, एस सी एस टी से, और उसने इसको भी टिक किया, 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 तो उनका बताइए कितना रुपया फी लगेगा। इनका जो जनरल फी है वो कितना है, दो सौ रुपये है नॉर्मल फी। तो अब इन्होंने जो है पाँच टिक किया हुआ है, तो पाँच गुणे टू हंड्रेड, अब यहाँ पे जो भी Result आएगा एक हज़ार रुपया इनका एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। तो ऐसे जो है ये एप्लीकेशन फ़ी लग रहे हैं, आपको ये समझना होगा। तो आप यहाँ पे जितने पोस्ट को चॉइस करेंगे, अगर आपने सबको टिक कर दिया, अगर आप सपोज सबके लिए एलिजिबल है तो आप काउंट कर लीजिएगा कितना रुपया आपको मल्टीप्लाई होगा। अगर आप जनरल से रहेंगे तो सात सौ पचास रुपया, अगर आप एस सी एस टी से रहेंगे तो आपको जो है दो सौ रुपया के हिसाब से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा कि कितना आपने टिक किया हुआ है, समझ रहे ना। फीमेल के लिए भी सेम वही रूल लागू होगा, वो भले किसी भी कैटेगरी से आती हो, मतलब कितना हो भी पोस्ट यहाँ चूज करेंगी उतना मल्टीप्लाई होते चला जाएगा, समझ रहे ना। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको फ़ी लग रहे हैं। और एक चीज़ और लग रहा है यहाँ पे, कई लोग क्या कर रहे हैं वो जनरल वाला फ़ी जमा कर दे रहे हैं। यहाँ पे हो क्या रहा है कि यहाँ पूछ रहा है कि क्या आप कॉन्सेशनल फ़ी जमा करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे ये जो थोड़ा सा येलो लाइन है इसके जस्ट नीचे ही अपीयर हो रहा है। तो जो भी कैंडिडेट्स एस सी एस टी से बिलोंग करेगा या जो भी कैंडिडेट्स फीमेल होगा या जो भी विकलांग पर्सन होगा, उनको ये ही वाला ऑप्शन इनेबल होके दिखेगा, बाकी जनरल को ओबीसी को ये ऑप्शन दिखेगा ही नहीं, समझ रहे ना। तो अगर आपको ये ऑप्शन दिखता है ना तो आपको चुपचाप यहाँ पे यस टिक कर देना है। यस करने से ये होगा कि जो आपका कॉन्सेशनल फ़ी लग रहा है यानी दो सौ रुपये माफ वाला फ़ी वो ही लगेगा। कई सारे लोग यहाँ नो कर देंगे ना तो उनका सीधे सीधे साढ़े सात सौ रुपये जो है लग जाएंगे। जनरल वाला जो फ़ी होता है वो यानी कॉन्सेशनल फ़ी माफ़ नहीं होगा, इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। अब बात आती है कि क्या आ, कितना परसेंट वालों यहाँ पे जो है फॉर्म भरेंगे जो CTET में पेपर टू के लिए एलिजिबल हैं। तो मैं देखिए छः से आठ के लिए जो एलिजिबल है पेपर टू, तो यहाँ पे मैंने जो है सारी इन्फॉर्मेशन को लिखा हुआ है, हम आपको समझा देते हैं। इसके अलावा जो फीमेल अदर स्टेट है क्या उनको भी ये लागू होगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जो है नोटिफिकेशन आपको कंफ्यूज कर रहा होगा, थोड़ा सा कर रहा होगा, बट हम क्लियर करेंगे। देखिए अगर हम बात करें सेंट्रल लेवल पे, तो सेंट्रल लेवल पे जो है इनका इनके द्वारा बोला जाता है कि सेंट्रल लेवल पे अगर आप क्वालिफाई तभी माने जाएंगे CTET अगर आप फॉर्म भरे हैं तो जनरल के लिए साठ परसेंट चाहिए जो कि नब्बे मार्क्स होता है, बीस सॉरी ओबीसी और एस सी के लिए पचपन परसेंट मार्क्स चाहिए जो बयासी मार्क्स होता है। तो आप CTET का जो है आपका सर्टिफिकेट जारी होगा और आपका मार्कशीट जारी होगा, ठीक है।
लेकिन वही अगर आप बिहार में आते हैं तो होता क्या है कि आपको छूट मिल जाता है। कितना छूट मिलता है तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने यहाँ पे हाईलाइट करके लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे समझाने के लिए आपका यहाँ पे बोला गया है कि CTET अभ्यर्थी के लिए बीटेट 2017 के लिए लागू प्रावधान अनुसार सामान्य कोटि अभ्यर्थी को न्यूनतम 60 प्रतिशत अंक यानी सेम 90 मार्क्स आपको चाहिए जनरल कैंडिडेट्स को। अदर स्टेट वाले भी हैं, भले वो किसी कैटेगरी से आते हो तो उनको 60 परसेंट यहाँ पे, अगर वो जनरल हो जाएंगे बिहार में आके तो उनको 60 परसेंट चाहिए CTET पेपर टू के लिए। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं सामान्य कोटि की महिला उम्मीदवार को 55 परसेंट लागू होगा। यहाँ थोड़ा आप कंफ्यूज हो रहे हैं क्या अदर स्टेट वाले महिला भी यहाँ पे शामिल हो रही है? नहीं, क्योंकि बिहार में डोमिसाइल जो है लागू है, जिसके वजह से अदर स्टेट के कोई भी अभ्यर्थी हो वो जो है डोमिसाइल लागू होने के कारण, डोमिसाइल का जो रूल है लागू होने के कारण वो सामान्य कोटि की, मतलब जो महिला है ना वो भी सामान्य कोटि में ही आ जाएगी, समझ रहे ना। तो यहाँ पे ये जो पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोटि है, ये सिर्फ बिहार वाले के लिए है। अगर सामान्य कोटि की कोई महिला है उनके लिए पचपन परसेंट है। इसके अलावा अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग महिला और पुरुष दोनों के लिए पचपन परसेंट रखा गया है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, तो बयासी दशमलव पाँच यहाँ पे हो जाएगा आउट ऑफ वन पॉइंट एक सौ पचास में, यानी एक बयासी दशमलव पाँच परसेंट आपका मार्क्स है। अब बिहार के महिला हैं, भले आप किसी कैटेगरी से आती हो और बी सी वन हो या बी सी टू हो, जिसको E B C B C बोलते हैं, तो आपका जो है CTET पेपर टू में पचपन परसेंट मार्क्स है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं छः से आठ के लिए। यही सेम जो है CTET पेपर वन में भी यहाँ पे लागू होगा। CTET का जो पेपर वन कोई क्वालिफाई है तो यही सेम रूल लागू होने वाला है। और मैं बता दूं आपको, खुशखबरी दे दूं कि CTET पेपर वन यानी जो है एक से पाँच के लिए जो लोग एलिजिबल रहते हैं, इसका भी वैकेंसी इंक्रीज हो गया है। इसका भी वैकेंसी को इसमें ऐड कर दिया गया फेज टू में। कल उसको हम अपडेट दे देंगे या सुबह तक आपको मिल जाएगा। हालांकि मैं वीडियो, मैं वीडियो भी इसको मॉर्निंग में ही पब्लिश करूंगा। अब यहाँ पे देखिए सेम यहाँ पे थोड़ा सा और डिस्काउंट मिल जाता है। एस सी एस टी को जो है पचास परसेंट यानी पचहत्तर मार्क्स आपके हैं, आप एस सी एस टी से आते हैं तो आपको जो है पचास परसेंट मार्क्स यहाँ पे आपको चाहिए। अब यहाँ पे जो एस सी एस टी है ये मेल फीमेल दोनों के लिए बात हो रही है, मेल एस सी हो, एस टी मेल हो, फीमेल हो, वो उनको यहाँ पे पचहत्तर परसेंट मार्क्स हैं तो वो छः से आठ के लिए एलिजिबल है। CTET पेपर टू में वो पास यहाँ पे बिहार के लिए। अब होता क्या है कि देखिए मैंने आपको ऊपर में एक टर्म कंडीशन क्या लिखा कि अगर आपका जो है इतना परसेंट आएगा जनरल है तो आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों जारी होगा। जो नॉर्म्स है सेंट्रल लेवल के जो नॉर्म्स है CTET क्वालिफाई के लिए। लेकिन जिनका कम मार्क्स है, जिनका पचहत्तर परसेंट है, उनका क्या होगा, तो जिनका पचहत्तर परसेंट है उनका सिर्फ जो है मार्कशीट ही जारी होता है। आप जो है डिजी लॉकर से डाउनलोड करते हैं मार्कशीट। तो अब इस केस में वो क्या अपलोड करेंगे, तो सिर्फ जो है सिर्फ मार्कशीट अपलोड करेंगे और जो उनका सीरियल नंबर नहीं है वो यहाँ पे क्या कर देंगे, एन ए लिख देंगे। और पासिंग ईयर में क्या लिख देंगे, जो भी उनका पासिंग ईयर रहेगा उनके मार्कशीट पे CTET पेपर टू का, वो वहाँ पे लिख देंगे। तो एन ए लिख देंगे किसमें, तो जो सीरियल नंबर मांग रहा है, यानी जो पासिंग सर्टिफिकेट नंबर मांग रहा है, सर्टिफिकेट नंबर, उसमें एन ए लिख देंगे और जो है इश्यू डेट आप चुनाव कर लेंगे। और मार्कशीट को ही आपको अपलोड करना है, ध्यान रहे। अगर सीरियल नंबर मिल जाता है तो सीरियल नंबर भी आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं वाला, क्योंकि ऑफिशियली अपडेट भी इसके ऊपर आ चुका है। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग समझे होंगे कि कितना परसेंट CTET में चाहिए पेपर टू या पेपर वन के लिए। और मैं बता दूं बीपीएससी के द्वारा जो है बड़ी खुशखबरी यहाँ पे निकाल दिया गया है। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ नोटिस आपको, शॉर्ट नोटिस यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे चौदह सौ एक वैकेंसी S C S T welfare में जोड़ दिया गया है और साथ साथ पचास हज़ार दो सौ तिरसठ पद और इसमें जो है ऐड कर दिया गया है। जो बचे फेज वन की वैकेंसी थी उसको यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तो इसमें जो एक से पाँच के लिए भी वैकेंसी है, जो state sorry CTET paper one pass किए हैं वो एलिजिबल रहेंगे। इसके अलावा आपका जो है नौवीं में भी वैकेंसी को इंक्रीज कर दिया गया है, दसवीं में वैकेंसी को इंक्रीज कर दिया है नौवीं दसवीं के लिए, माध्यमिक के लिए, और उच्च माध्यमिक यानी ग्यारहवीं बारहवीं के लिए वैकेंसी को ऐड कर दिया गया है। तो जो पुराने बचे वैकेंसी थी फेज वन की उसको भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया, यानी फेज टू में शामिल कर दिया गया है। तो ये बड़ी अपडेट है, अगर इसके ऊपर हम अलग से कल डिस्कस करेंगे, एक नया वीडियो बना के आप लोग को बता देंगे। तो ये क्लियर हो गया होगा आपको डाउट्स कि कितना परसेंट चाहिए। महिला उम्मीदवार भले वो अदर स्टेट से आती हो तो वो जो है सामान्य कोटि में नहीं आएंगी, उनको यहाँ पे साठ परसेंट ही चाहिए, समझ रहे हैं ना, वो भी जनरल में हो जाएंगी। साठ परसेंट आपको चाहिए, आप अदर स्टेट की महिला हैं तो आपको साठ परसेंट यहाँ पे देना होगा। ये रिजर्वेशन सिर्फ और सिर्फ बिहार के निवासी के लिए है, बिहार के निवासी महिला के लिए है, बिहार के निवासी बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी की महिला और पुरुष दोनों के लिए है। यानी रिजर्वेशन जो है लागू हो रहा है सिर्फ बिहार के निवासी के लिए लागू हो रहा है। अदर स्टेट के कोई भी हो, भले वो मेल हो, फीमेल हो या विकलांग पर्सन हो, उनको जो है यहाँ पे ये नियम लागू नहीं होगा छूट वाला, समझ रहे हैं ना। तो क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा गया डोमिसाइल नीति लागू होता है, तो इसलिए बिहार के निवासी को ही सिर्फ यहाँ पे रिजर्वेशन यहाँ पे सरकार देगी। आई होप आप लोग समझे होंगे। मन में और भी कोई डाउट्स है, कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। हम छोटे-छोटे क्लिप्स इसी तरह से जो है एक एक डाउट्स को क्लियर करते चले जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।